Hello and welcome to Gradeup Study. तो स्वागत है आपका आज के सेशन में। तो आज से हमारी एक नई सीरीज स्टार्ट होने जा रही है जिसका नाम है HPPYQ series 1000 और ये इस सीरीज का Day1 है, यानी कि आज हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रहने वाले हैं। ठीक है, तो अगर आप किसी भी हिमाचल प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो ये सभी एग्जाम्स है या फिर इसके अलावा कोई और एग्जाम है और उसमें himachal gk पूछी जाती है, तो ये सीरीज आपको लगाना यानी कि देखना मस्ट है। क्लियर है? चलिए तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे करंटली जो है वो तीन कोर्सेज चले हुए हैं। ठीक है, पहला एक आ, अभी एक नया कोर्स चला है मिशन वर्दी के नाम से, इसमें पुलिस कांस्टेबल की जो तैयारी है वो करवाई जाएगी। ठीक है, मिशन वर्दी 2.0 जो बैच है ये हमारा लॉन्च हो चुका है। ठीक है, इसकी जो क्लासेस है वो मंडे से अभी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। क्लियर है? तो अभी भी आप इस बैच में इनरोल कर सकते हैं। आपको हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, आईडी आपको वहां पे बनानी है और आपको ऑल कोर्सेज के अंदर हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर लेना है अगर आपने पुलिस कांस्टेबल की भर्ती यानी यानी कि फॉर्म भरना है और तैयारी करनी है, इसलिए। क्लियर है? दूसरी बात, <clears throat> यहां पर पटवारी का भी हमारा बैच चला हुआ है, तो पटवारी वाले हमारे पटवारी बैच में आ सकते हैं। और Jail Warder के लिए हमने पूरा कंप्लीट क्रैश कोर्स लॉन्च कर दिया है, तो Jail Warder वाले एस्पिरेंट्स हमारे क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी पुलिस कांस्टेबल, फॉरेस्ट गार्ड, उसके बाद Jail Warder और पटवारी के जो मॉक टेस्ट है वो भी आपको हमारी एप्लीकेशन के अंदर लाइव टेस्ट ऑप्शन के अंदर मिल जाएंगे। क्लियर है? चलिए तो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो ये है कि दूध बहाली मेला हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर आयोजित होता है? तो रोहडू, जॉर्डन, रामपुर या फिर मनाली। ये सेम ये जो सारे क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, तो ऑप्शन भी आपको वही मिलेंगे जो कि क्वेश्चन पेपर में डाले गए थे। क्लियर है? चलिए तो यहां पर बात की जा रही है कि दूध बहाली मेला कहां पर आयोजित किया जाता है, तो रोहडू में, मनाली में, रामपुर में या फिर जॉर्डन में किया जाता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, रामपुर में ये आयोजित किया जाता है। तो थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन हम यहां पे लेके आए हैं। रामपुर बुशहर देवताओं के सुख शांति व समृद्धि के आशीर्वाद के साथ साथ सॉरी के साथ तहसील तहसील का नाम है ननखड़ी, तो ननखड़ी की जाहू पंचायत में दो दिन लगता है ये दूध बहाली मेला, तो ये यहां पर आयोजित किया जाता है। आपको पता है कि हमारा हिमाचल प्रदेश काफी यानी कि जो देवी देवताओं हैं उनकी भावनाओं से जुड़ा हुआ है, है ना। और देवी देवता देवी देवता आपको हर जगह पे देखने को मिल जाएंगे। हमारा जो लोअर हिमाचल है यहाँ पर देवी देवता है, लेकिन हमारा जो अपर हिमाचल है वहां पर आपको देखने को मिलती होंगी देवी देवता होते हैं, है ना। तो वहां पर उनका मिलन भी होता है, काफी कुछ होता है। तो उनके मिलन के लिए, क्योंकि वो स्थानीय देवी देवता होते हैं, तो स्थानीय देवी देवताओं का आशीर्वाद लेना होता है। तो उसीलिए ये जो दूध बहाली मेला है ये रामपुर में मनाया जाता है, यानी कि रामपुर शिमला में मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन is Sirmaur Prajamandal की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1939, 42, 45, 47। देखो सिरमौर प्रजामंडल अलग है और धामी प्रजामंडल अलग है। यहां पर बात की गई है सिरमौर प्रजामंडल की। तो सिरमौर प्रजामंडल की स्थापना किस वर्ष करी गई थी? तो याद रखना ऑप्शन नंबर ए 1939 में की गई थी, ठीक है। और 1939 से आपको याद आ रहा होगा कि धामी गोलीकांड भी 1939 में ही हुआ था। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। Next one is Himachal Pradesh में अगोरा खरगोश प्रजनन फार्म किस वर्ष में स्थापित किया गया था? तो 65, 66, 72, 73, 80, 81 या फिर 84, 85। तो देखो यहाँ पे डायरेक्टली उन्होंने ईयर का क्वेश्चन पूछ लिया है कि किस वर्ष स्थापित किया गया था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, 1972 73 में, ठीक है। और अगर हम बात करें हमारे हिमाचल प्रदेश में जो खरगोश प्रजनन फॉर्म है वो कुल कितने हैं? तो दो हैं, दोनों का नाम क्या है? एक तो आपका नगवाई मंडी में है और दूसरा जो है ये कंदवाड़ी कांगड़ा में है। तो ये दो जो है ये खरगोश प्रजनन केंद्र आपको हमारे हिमाचल प्रदेश में देखने को मिल जाएंगे। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन is Mrikula Devi मंदिर किसने बनाया था? तो बहादुर सिंह, अजय वर्मन, विजय सेन या फिर सूरज चंद। देखो कोई भी अगर कहानी हो ना, या फिर किसी भी एक चीज के प्रति जो कहानी होती है वो दो दो कहानियां भी बन जाती हैं। जैसे कि कई बार कहते हैं कि जो मृकुला देवी मंदिर का जो निर्माण करवाया था ये पांडवों द्वारा भी यानी कि किया गया था इसका निर्माण। तो एक तो ये कहानी है, दूसरा यहाँ पर राजा की बात करी गई है। तो यहाँ पर जो है ये ऑप्शन नंबर बी यानी कि अजय वर्मन द्वारा ये बनाया गया था अगर हम राजा की बात करें तो। लेकिन किंवदंतियां ये भी है कि लाहौल घाटी के उदयपुर में जो ये मृकुला देवी मंदिर है, ठीक है, इसका जो इतिहास है ये द्वापर युग के दौरान भी आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि जुड़ा हुआ है, जिसमें पांडवों के वनवास काल से जुड़ा हुआ है। यह मंदिर अपनी अद्भुत शैली और लकड़ी पर नक्काशी के लिए जाना जाता है, ठीक है।
तो ये जो मंदिर है ये कंप्लीटली लकड़ी से बना हुआ है। क्वेश्चन ये भी आता है कि ऐसा कौन सा मंदिर है जो कि लकड़ी से बना हुआ है, तो वो कौन सा हो जाएगा? मृगला देवी मंदिर हो जाएगा। ये आपके सामने फोटो आप सभी के सामने है, लकड़ी से बना हुआ है ये। और है कहाँ पे? तो ये लाहौल घाटी में है, यानी कि लाहौल स्पीति में है। और लाहौल स्पीति के कहाँ पर? तो ये उदयपुर में आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ चीजें आपको याद रखनी है, एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं, next one is question number five, बहुमूल्य पश्मीना ऊन किस पशु से प्राप्त होती है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भेड़, बकरी, खरगोश या फिर इनमें से कोई नहीं। देखो आपने सुना भी होगा कि हाँ जी हमने पश्मीना शाल लेना है, है ना। पश्मीला, पश्मीना शॉल जो है ये काफी बड़ा फेमस है और महंगा भी काफी है। कहते हैं कि इस शॉल को बनाने के लिए कम से कम बहत्तर घंटे लगते हैं। तो इतना बड़ा मतलब इस शाल को बनाने के लिए ना टाइम बड़ा लगता है, इसीलिए इस शाल की कीमत भी काफी ज्यादा है। और ये जो शाल है ये हमारे हिमाचल प्रदेश के अपर एरिया जैसे कि लाहौल स्पीति हो गया, फिर लद्दाख में भी इसका काफी ज्यादा यूज किया जाता है, कश्मीर में काफी इसका यूज किया जाता है, ठीक है। हाँ अब बताइए, तो ये जो ऊन है ये किससे निकाली जाती है? भेड़ से, बकरी से, खरगोश से या फिर इनमें से कोई नहीं। देखो कुछ एस्पिरेंट ऐसे हैं जो सोचते होंगे कि सर ऊन की ही बात, ऊन की ही तो बात की जा रही है, तो ऊन कहां से लेते हैं? तो ऊन तो भेड़ से लेते हैं, लेकिन यहां पर आप बिल्कुल गलत हो जाएंगे। ये जो पश्मीना ऊन है ये बकरी से ली जाती है। किससे ली जाती है? बकरी से ली जाती है। अब यहां पर कई बार क्या है कि उस बकरी का जो नाम है वो भी पूछ लिया जाता है। तो यहां पर कैप्रा हिरकस, कैप्रा हिरकस, कैप्रा हिरकस उस बकरी यानी कि एक जाति होती है, कैटेगरी होती है, वो है इसका नाम, ठीक है। या फिर इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम चांगथांगी, चांगथांगी बकरी बोलते हैं। चांगथांगी बकरियां या फिर चांगथांगी बकरी से भी जो है इसको जाना जाता है। इनसे ये जो पश्मीना ऊन है ये निकाली जाती है। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है, ये भी आपको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं, next one is Pandit Jawaharlal Nehru द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेने के लिए पालमपुर कब आए थे? तो ये यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। तो 22 जून 1940, यहां से देखिए आप 40, 43, 42, 44, आप सभी को पता ही है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था, तो 1942 में हुआ था। तो यही इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर बी। अब दूसरा क्वेश्चन यहां से ये आता है कि <clears throat> हिमाचल प्रदेश में भारत छोड़ो आंदोलन का विस्तार जो हुआ था वो किस आंदोलन से हुआ था? हिमाचल प्रदेश में उस आंदोलन का नाम अलग है जिसका नाम है पंझोता आंदोलन, ठीक है। पंझोता आंदोलन के नाम से हम उसको जानते हैं, पंझोता आंदोलन।
और आपको अगर क्वेश्चन ये आ जाए कि पंझोता आंदोलन हिमाचल प्रदेश में कब हुआ था, तो 1942 में ही हुआ था, 1942 में ही ये हुआ था। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज, किस वर्ष में सिरमौर रियासत का नवीन गठित हिमाचल प्रदेश में विलय हुआ था? तो 48, 51, 54, 66। ठीक है, तो यहां पर बात की गई है कि किस वर्ष सिरमौर रियासत का नवीन गठित हिमाचल प्रदेश में विलय हुआ था। आप सभी को पता है कि हिमाचल प्रदेश का गठन कब किया गया था, एज ए स्टेटहुड नहीं, यानी कि स्टेट के रूप में नहीं, ऐसे ही हिमाचल प्रदेश का गठन कब किया गया था। आप सभी को पता है कि 1948 को हिमाचल प्रदेश का गठन किया गया था और गठन करते ही यहां पर जो है वो आपको चार जिले देखने को मिल जाएंगे। तो उनका नाम क्या है? सी एम एम एस, यानी कि चंबा, महासू, मंडी, सिरमौर। इन्हीं को ही हम क्या कहते हैं? इन्हीं को ही हम पुराना हिमाचल के नाम से भी जानते हैं। पुराना हिमाचल, पुराना हिमाचल। ठीक है, क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि पुराने हिमाचल में कौन-कौन से जिले आते हैं। ठीक है, या फिर क्वेश्चन ऐसे भी आ जाता है कि इन दिए गए ऑप्शंस में से ऐसा कौन सा जिला है जो कि पुराने हिमाचल में नहीं आता है। तो याद रखना चंबा, महासू, मंडी, सिरमौर, ये चार ही ऐसे जिले हैं जो कि पुराने हिमाचल में आपको याद रखने हैं कि ये चार ही जिले पुराने हिमाचल में आते हैं। क्लियर है? तो इसीलिए यहां पर ऑप्शन नंबर जो ए है ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा, क्योंकि यहां पर जो सिरमौर है ये आपके पुराने हिमाचल का ही एक हिस्सा है जो कि 1948 में हिमाचल प्रदेश में शामिल किया गया था। आगे बढ़ते हैं, next one is Lord Elgin second ने किस वर्ष मंडी रियासत की यात्रा करी थी? 77, 82, 1907, 1899। देखो, अगर कोई भी एक इंसान हिमाचल प्रदेश में आ रहा है यात्रा करने के लिए, क्लियर है, तो याद रखना वो उसी एक साल में ही, वो उसी एक साल में ही पूरे हिमाचल की यात्रा कर लेगा, पूरे हिमाचल की यात्रा कर लेगा। अब इसका मतलब क्या है, आपको यही याद रखना है कि लॉर्ड एल्गिन जो है वो किस वर्ष हिमाचल प्रदेश में आए थे, तो 1899 में आए थे। बस ये याद रखो। फिर चाहे वो यहां पर मंडी लिखे, शिमला लिखे, कांगड़ा लिखे, लाहौल स्पीति लिखे, कुछ भी लिखे, सेम ईयर वो मंडी में चला जाएगा, सेम ईयर वो कांगड़ा में चला जाएगा, सेम ईयर वो लाहौल स्पीति में चला जाएगा। ठीक है, कितना का दूर है भाई, है ना। तो एक साल में ये पूरे हिमाचल प्रदेश का जो भ्रमण है वो कर लेगा। तो 1899 आपको याद रखना। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज, मुगल शासक कौन था? अच्छा, वह मुगल शासक कौन था जब राजधानी को पठानकोट से नूरपुर, नूरपुर स्थानांतरित किया गया था? मैं आपको बता दूं कि <clears throat> आपको पता है कि नूरपुर का जो किला है, ठीक है, पहले इसकी जो राजधानी हुआ करती थी वो पठानकोट हुआ करती थी, ठीक है।
और वजीर राम सिंह पठानिया आपने नाम सुना होगा, है ना, तो वो यहाँ के वजीर हुआ करते थे। तो यहां पर कब जो राजधानी है वो पठानकोट से नूरपुर स्थानांतरित की गई थी? तो याद रखना ये बासदेव द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? ये बासदेव द्वारा की गई थी। लेकिन अब बात यह है कि बासदेव के समय मुगल शासक कौन था, ये आपको बताना है। क्या वो बाबर था, जहांगीर था, शाहजहां था या फिर अकबर था? क्लियर है? तो जो हमारे क्लासेस से जुड़े होंगे, पेड क्लासेस से, उनको मैंने बताया था कि बासदेव के समय जो मुगल शासक था वो अकबर था। ठीक है, वो कौन था? वो अकबर था। इसीलिए ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। बासदेव ने नूरपुर की राजधानी पठानकोट से धमेरी बदली। बासदेव अकबर का समकालीन राजा था, तो इसीलिए यहां पे ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। Next one is question number ten बोलता है कि सिख नायक जिसने 18वीं शताब्दी के उत्तरा यानी कि उत्तरार्ध के दौरान, जब 18वीं शताब्दी स्टार्ट हुई थी तो स्टार्टिंग को हम बोलते हैं उत्तरार्ध, तो उत्तरार्ध के दौरान कांगड़ा पहाड़ियों पर आक्रमण किसने किया था? रणजीत सिंह ने, गुलाब सिंह ने, दौलत सिंह ने या फिर जय सिंह कन्हैया ने किया था? देखो अगर हम बात करें रणजीत सिंह, तो रणजीत सिंह ने हमला नहीं किया था। ठीक है, संसार चंद द्वितीय ने ऑटोमेटिकली कांगड़ा का किला इनको दे दिया था, कुछ संधि हुई थी, आपको पता भी है। क्लियर है? तो यहां पर जो हमला किया था वो ऑप्शन नंबर सी यानी कि जयसिंह कन्हैया ने किया था। किसने किया था? जयसिंह कन्हैया ने किया था। ठीक है, याद रखेंगे इसको। नेक्स्ट आपके पास है महान महाभारत युद्ध में सुशर्मा चंद किसका सहयोगी था? आप सभी को पता है कि जब कौरवों और पांडवों का युद्ध हुआ था तो यहां पर जो सुशर्मा चंद है इसने किसकी साइड से युद्ध किया था? तो सभी को पता है कि कौरवों की साइड से इसने युद्ध किया था। ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Next one is Himachal Pradesh जैविक प्रयोगशाला कहां स्थित है? ठीक है, जैविक प्रयोगशाला कहां स्थित है? तो पालमपुर में है, फतेहपुर में है, भरमौर में है, जोगिंदर नगर में है। सिंपल सा क्वेश्चन है, पालमपुर में है। कहां पर है ये? पालमपुर में आपको देखने को मिल जाएगी, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट वन इज मृतलू गुफा कहां पर है, ये आपको बताना है। अर्की में है, पालमपुर में है, सुजानपुर में है, नालागढ़ में है। तो मृतलू गुफा कहते हैं कि जो गुफा ये काफी बड़ी लंबी गुफा है ये, और इस गुफा का संबंध जो है वो पांडवों से भी किया गया है। और कहते हैं कि इस गुफा में काफी सारे आपको जो आ, कहते हैं शिवलिंग है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। कहते हैं कि इसी गुफा में शिवलिंग अपने परिवार के साथ निवास करते थे। ठीक है, तो ये है कहां पे? तो याद रखना ये अर्की सोलन में है। कहां पर है? अर्की, जो कि सोलन डिस्ट्रिक्ट में है। ये आपको यहां पे देखने को मिल जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज यहां सेब प्रसंस्करण संयंत्र है, तो कहां पर है? वलह घाटी में, वशरेतु में, जरोल में, सुंदरनगर में। तो यहां पर तो आपको टमाटर वगैरह देखने को मिल जाएंगे, है ना। जब टमाटर काफी महंगे थे, तो इस इलाके के लोगों ने बहुत सारी कमाई करी थी, बहुत ज्यादा कमाई करी थी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, तो जरोल, ठीक है, जरोल में आपको सेब प्रसंस्करण संयंत्र देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट आपके पास है लाहौल के प्रशासन का केंद्र कहां पे है, यानी कि लाहौल का जो जिला मुख्यालय होता है वो कहां पे है, तो क्या वो काजा में है, उदयपुर में है, स्पीति में है, केलांग में है? ये वही उदयपुर है जहां पर आपको मरिकुला देवी मंदिर मैंने आपको बताया था। क्लियर है? तो लाहौल का यहाँ पर प्रशासन का केंद्र कहाँ पे है, यानी कि लाहौल डिस्ट्रिक्ट की जो राजधानी कह लीजिए, यानी कि केंद्र कह लीजिए, वो कहाँ पे है, तो ये आपको केलांग में देखने को मिल जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते नेक्स्ट वन इज वर्तमान हमीरपुर जिला एक समय में किस पूर्व राजसी राज्य में शामिल था? आप सभी को पता है कि जो हमीरपुर था ये पहले किसके अंडर आता था, कांगड़ा के अंडर, नूरपुर के अंडर, मंडी के अंडर, बिलासपुर के अंदर। आपको पता ही भी है कि ये कांगड़ा के अंदर आता है और कांगड़ा जो है ये 1966 में हिमाचल प्रदेश में एड ऑन किया गया था। उस समय हमीरपुर भी इसके साथ ही कांगड़ा के अंदर आ गया था, यानी कि हिमाचल प्रदेश में आ गया था। लेकिन अगर हम बात करें कि हमीरपुर किस, यानी कि कब सेपरेट रूप से एज ए डिस्ट्रिक्ट के डिस्ट्रिक्ट रूप में सामने आया था, तो 1972 में 1972 में इसी हमीरपुर को कांगड़ा से अलग किया और हिमाचल प्रदेश का एक जिला बना दिया गया था, ठीक है। तो याद रखना ये पहले कांगड़ा का पार्ट हुआ करता था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट वन इज पर्वतीय स्थल डलहौजी और शिमला स्थित कहां पे है? अच्छा, ये जो डलहौजी और शिमला है ये कहां पर स्थित है? क्या ये लघु यानी कि लेसर, लेसर हिमालयस अलग होते हैं और लोअर हिमालयस अलग होते हैं। याद रखना लेसर अलग होता है और लोअर अलग होता है। क्लियर है? तो लेसर हिमालयाज, वृहद हिमालयाज, शिवालिक हिमालयाज, इनमें से कोई नहीं। शिवालिक हिमालयाज तो होगा नहीं, जितने भी हमारे पंजाब के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं क्या डिस्ट्रिक्ट्स, तो वो आपके शिवालिक पहाड़ियों में आते हैं, तो ये नहीं होगा। तो क्या ये लेसर में आएंगे, वृहद में आएंगे? देखो ग्रेटर हिमालयाज तो आपका मैक्सिमम किन्नौर है, ठीक है, फिर पांगी वाला एरिया है, उसके बाद में लाहौल स्पीति है, ये वाला एरिया जो है ये आपका आता है किसमें अंदर, किसके अंदर? तो वृहद यानी कि ग्रेटर हिमालयाज के अंदर। तो बचा क्या आपके पास? ऑप्शन नंबर ए यानी कि लेसर हिमालयाज के अंदर आता है, ठीक है, लेसर हिमालयाज के अंदर ये आता है, इसको हम मध्य हिमालय के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है? और इस हिमालयाज के दो पार्ट आपके बन जाते हैं, एक का नाम है धौलाधार और एक का नाम है पीर पंजाल। क्वेश्चन अगर ये आए कि कांगड़ा में अधिकतर कौन सी श्रृंखला आपको देखने को मिल जाएगी, तो धौलाधार देखने को मिल जाएगी। क्वेश्चन ये आता है कि चंबा में कौन सी कौन सी पर्वत श्रृंखला आपको देखने को मिल जाएगी, तब आपका जो आंसर है वो पीर पंजाल हो जाएगा। ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, next one is question number 18, Chenab नदी चंबा में कहां पर प्रवेश करती है? ठीक है, आपको पता है कि चिनाब नदी जो है ये लाहौल स्पीति से इसका उद्गम होता है। तांडी नामक स्थान पे चंद्र और नदी आपस में मिल जाती है और चिनाब नदी बन जाती है। फिर ये लाहौल स्पीति को छोड़कर कहाँ चली जाती है? चंबा में चली जाती है। तो किस जगह पे ये चंबा में एंटर करती है, ये क्वेश्चन है। क्या थिरोट से करती है, गन्नौर से करती है, पुर्थी से करती है या फिर किश्तवाड़ से करती है? याद रखना ऑप्शन नंबर ए, ये थिरोट से करती है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन इज प्रथम ईसा पूर्व सदी के उत्तर भाग के दौरान शिवालिक पहाड़ियों में कौन से कुलिंद राजा थे? देखो ये टाइम पीरियड है प्रथम ईसा पूर्व, ठीक है, प्रथम ईसा पूर्व के समय में शिवालिक पहाड़ियों में कौन से कुलिंद राजा थे? तो विश्वकर्मा थे, कृत्यान थे, सुशर्मा थे, अमोघ भूति थे। तो यहां पे याद रखना ऑप्शन नंबर डी होगा, अमोघ भूति थे। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज कांगड़ा के कौन से शासक ने पर्वतीय राज्यों का एक संगठन आयोजित किया और अकबर के विरुद्ध विद्रोह की शुरू कर दिया था? आपको पता है कि अकबर के विरुद्ध भी यहां पर विद्रोह किया गया था। कांगड़ा का ही वो राजा था, जयचंद था, मणिकचंद था, विधिचंद था, धर्मचंद था। तो यहां पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, विधिचंद था। ठीक है, फिर बाद में इसी को ही कहते हैं कि आ, अकबर ले गया था, बंदी बना के इसको ले गया था। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन is Ranjit Singh और संसार चंद के मध्य किस वर्ष में ज्वालामुखी संधि हुई थी? यह भी आपको पता होगा। तो ये 1809 में आपकी जो है वो संधि हुई थी, जिसके अंदर छियासठ गांव जो है वो महाराजा रणजीत सिंह को दे दिए गए थे संसार चंद द्वितीय द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? संसार चंद द्वितीय द्वारा दे दिए गए थे। क्लियर है, क्योंकि इसके पीछे जो है वो गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा लग गया था भाई। ठीक है, घेरा ढाल लिया था, ये कांगड़ा फोर्ट के अंदर था और बाहर पूरा घेरा डाला हुआ था। किसने? गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा ने। और उसको बुलाया किसने था? क्योंकि ये संसार चंद बड़ी, इसको बड़ी वो थी, ठीक है, और इसने जाके बिलासपुर के राजा को तंग करना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, फिर बिलासपुर के राजा ने ही अमर उसको गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा को बुलाया था इसको हराने के लिए। ठीक है, यानी कि इसको सेट करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन इज कुल्लू किस वर्ष में ब्रिटिश क्षेत्र और प्रशासन का हिस्सा बना? तो मैक्सिमम अगर हम देखें, अगर आप भी अच्छे से पढ़ते होंगे तो 1846 में मैक्सिमम जो एरिया है हमारे हिमाचल प्रदेश का वो इन ब्रिटिशर्स ने अपने अधीन ले लिया था। ठीक है, अब आपके लिए क्वेश्चन ये है कि कांगड़ा को कब लिया गया था, कांगड़ा को कब ब्रिटिशर्स ने अपने अधीन ले लिया था, ये चेक करना, आपका जो उत्तर होगा ये सेम एज इट इज होगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज Himachal Pradesh लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखो first of first in Himachal Pradesh, ये आपको पता होना चाहिए। तो कौन थे? मेजर जनरल आईसी कटोच थे, या फिर जेसी मल्होत्रा थे, पीके मट्टू थे, या फिर के एस कटोच थे। सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा के एस कटोच।
आगे बढ़ते हैं, हिमाचल में अनुसरित लामावादी बौद्ध धर्म किसका मिश्रण है? अच्छा जी, जो अनुसरित लामावादी बौद्ध धर्म है ये किसका मिश्रण है? हीनयान और व्रजयान का, महायान और व्रजयान का, महायान और हीनयान का, व्रजयान और जादू का। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक हो जाएगा, यानी कि व्रजयान और जादू का ये मिश्रण कहलाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन इज लेहरान वाली का प्रसिद्ध मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? क्वेश्चन आया था ये, बेशक आपने ये मंदिर नहीं पढ़ा है लेकिन ये क्वेश्चन आपका आया हुआ था हिमाचल प्रदेश के एग्जाम में। क्लियर है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, हारसी। और वहां पर आपको ऐसे नहीं है कि डिस्ट्रिक्ट दे दी जाएगी, नहीं, वो छोटा सा छोटा स्थान देगा ऑप्शन में। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन इज प्राचीन किन्नौर में व्यापार केंद्र था। आपको पता है कि किन्नौर में किस जगह पे व्यापार केंद्र था? तो सांगला, रामपुर बुशहर, भावा। तो याद रखना ए और बी दोनों में था, सांगला और रामपुर बुशहर में था। ठीक है, तो उस समय तिब्बतियों के साथ भी यहां पर व्यापार होता था। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन इज, नेक्स्ट आपके पास है 1978 में स्थापित हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय, जो कि 1978 में स्थापित किया गया था। ठीक है, तो ये है कहां पे? तो ये पालमपुर में है। ठीक है, आप सभी को पता होगा। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल ठीक है। 1978 में। 1983 में मैं आपको बताता हूं 1983 में किस विश्वविद्यालय की स्थापना करी गई थी, ये आपने मुझे बताना है। क्लियर है? और वो है भी हिमाचल प्रदेश में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन इज, इसका मुझे आंसर अभी के अभी नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन इज 1978 में हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा राजमाता की उपाधि किसे दी गई थी? देखो इस क्वेश्चन में काफी सारे एस्पिरेंट्स गलती करते हैं, वो करते क्या है, वो किंकरी देवी जी को सिलेक्ट कर लेते हैं, लेकिन ये गलत है। तो यहां पर जो सही उत्तर है वो है चंपावती। ठीक है, ये क्या हो जाएगा, चंपावती जी को राजमाता की उपाधि से नवाजा गया था हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा। तो option number A is the correct answer. Next one is Bhagat Thakur किस क्षेत्र के दक्ष? देखो यहां पर आपको एक किसी पर्सनैलिटी का नाम दे दिया जाएगा जो कि आपके हिमाचल प्रदेश से संबंधित ही है, और आपसे पूछ लिया जाएगा कि वो किस खेल से संबंधित है। तो याद रखना अभी भी काफी सारी ऐसी पर्सनैलिटीज हैं हिमाचल प्रदेश से जो कि खेल खेल जगत में काफी उभर कर आ रही हैं। तो याद रखना कि वो किस खेल से संबंधित है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपके इस फॉर्मेट में पूछे जा सकते हैं। क्लियर है? तो ये भगत ठाकुर जो है ये तो मुक्केबाजी से संबंधित है, बाकी क्रिकेट, हॉकी, तो इन खेलों में भी काफी सारे जो हमारे हिमाचल प्रदेश के पर्सनैलिटीज है वो सामने आ रही हैं, तो आपको उनका भी नाम याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन इज भोजड़ी त्योहार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? देखो भोजड़ी कहां पे, सिरमौर में, सोलन में, चंबा में, शिमला में, बताइए।
तो यहां पर अगर हम बात करें भोजड़ी की तो ये आपका चंबा में मनाया जाता है। कहां पे? चंबा में ये मनाया जाता है। देखो एक आपके पास है भोज त्योहार, कौन सा? भोज त्योहार, ठीक है। त्योहार में एक मात्रा होती है, दो नहीं होती। भोज त्योहार ये कहां पे मनाया जाता है? ये रोहडू में मनाया जाता है, रोहडू शिमला, ठीक है, रोहडू शिमला में ये मनाया जाता है भोज त्योहार। तो भोजड़ी और भोज दोनों में डिफरेंस है, ये चंबा में मनाया जाता है और भोज आपका शिमला में मनाया जाता है, रोहडू में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन is Markanda मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा, ऊना। सिंपल सा क्वेश्चन है ये, तो ये आपका बिलासपुर में, बिलासपुर में आपको व्यास गुफा भी देखने को मिल जाएगी। क्लियर है? तो option number A is the correct answer. Next one is Jakhdhar Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? हमीरपुर, कुल्लू, किन्नौर, लाहौल स्पीति। अगर यहां पर ऊना होता तब आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती थी। जाखदार, चबूतराधार, सोलह सिंगी धार आपने सुना होगा, है ना। ये है कहां पे? ये आपके लोअर यानी कि शिवालिक रेंज में आपको देखने को मिल जाएंगे। क्लियर है? तो ये जो धारे हैं ये आपकी शिवालिक रेंज की ही धारे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? हमीरपुर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये एकमात्र ही ऐसा राज्य है इन दिए गए ऑप्शंस में से, सॉरी जिला है इन दिए गए ऑप्शंस में से जो कि शिवालिक रेंज के अंदर आता है। तो that's why Hamirpur is the correct answer. Next one is Shobha Singh art gallery Himachal Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? तो शोभा सिंह आर्ट गैलरी आपको कहां पे देखने को मिल जाएगी? नगर में, उदयपुर में, परागपुर में, अंद्रेटा में। सभी को पता होगा कि ये अंद्रेटा में है। अंद्रेटा कहां पड़ता है? तो ये आपका पड़ता है पालमपुर के पास, ठीक है। पालमपुर यानी कि आप अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो कांगड़ा में, ठीक है। कहां पे? ये आपको कांगड़ा में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और ये जो शोभा सिंह आर्ट गैलरी है, ये जो शोभा सिंह है ये है कौन? ये एक सरदार है और इनकी जो फोटो है ये आपको टिकट में भी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। दे लिखा हुआ है शोभा सिंह, ठीक है। तो इनकी जो शोभा सिंह है इनको डाक टिकट में भी आपको देखने को ये मिल जाएंगे। क्लियर है? चलिए, यानी कि ये जानी मानी हस्ती है, ऐसा नहीं है। आगे बढ़ते हैं, next one is Himachal Pradesh की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सबसे ऊंची चोटी, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, शीला चोटी है। मान लो कि अगर आपके ऑप्शन में शीला नहीं है तब आपको लियो पुरगेल जो है वो चूज करना है ऑप्शन, ठीक है। और ये दोनों के दोनों आपको किन्नौर में देखने को मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन is Sariyulsar झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? आपको पता है भृगु, दशहर, सरयुलसर, सलवालसर और मनतलाई। ये जो झीलें हैं ये आपको कहां पे देखने को मिलेगी? मंडी में, कुल्लू में, सोलन में, लाहौल स्पीति में। तो ये सारी जो झीलें हैं जो कि मैंने आपको अभी बताई ये आपको कुल्लू में देखने को मिल जाएंगी। क्लियर है? दशहरा कहां का प्रसिद्ध है? तो कुल्लू का है। तो दशहर नाम की झील भी है जो कि आपको कुल्लू में देखने को मिल जाएगी। तो option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं।
बिलासपुर राजशाही राज्य का संस्थापक कौन था? तो बिलासपुर यानी कि बिलासपुर रियासत की स्थापना किसने करी थी? तो वीरचंद ने, हमीरचंद ने, हरिचंद ने, गुरु, गुरूर चंद ने। तो गुरूर तो नहीं था, लेकिन वीरचंद ने यहां पर बिलासपुर रियासत की स्थापना करी थी और दीपचंद ने बिलासपुर शहर की स्थापना करी थी। तो ये आपको पता होना चाहिए। Option number A is the correct answer. Next one is Lord Dalhousie द्वारा कौन से राजशाही राज्य को अपने अधिकार में ले लिया गया था? सुकेत, चंबा, बघाट और सिरमौर। देखो लॉर्ड डलहौजी ने ना एक नीति अपनाई थी, मैंने I think उसका नाम मैंने आपको पहले बताया था, उसका नाम मेरे को भी याद नहीं आ रहा, अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, मेरे को ना याद नहीं आ रहा, वो पता तो है मेरे को लेकिन मुंह में नहीं आ रहा वो क्या नाम था उसका। उसमें मैं कहानी आपको बता देता हूं, उसमें क्या था कि अगर कोई ऐसा राजा है, ठीक है, जिसकी कोई संतान नहीं है, सगी संतान, ठीक है, तो उसके राज्य को डायरेक्टली ब्रिटिशर अपने अधीन ले लेते थे। I think उसका नाम मेरे को अभी भी याद नहीं आ रहा कि क्या है। हाँ, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की नीति, ठीक है, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की नीति, हाँ ये उसका नाम था। और इस नीति के तहत लॉर्ड डलहौजी ने क्या किया था कि ऐसा कोई राजा है जो कि राज कर रहा है और उसकी कोई भी सगी संतान नहीं है, तो उस वो जो रियासत होगी वो डायरेक्टली ब्रिटिशर्स के अंदर आ जाएगी। और हिमाचल प्रदेश की वो कौन सी रियासत थी? तो वो थी आपकी बघाट रियासत, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति बोलते हैं इसको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज प्रथम हिमाचल प्रदेश राज्य वित्त आयोग किस वर्ष बना, बनाया गया था, ठीक है। तो 1971 में, 75 में, 82 में, 94 में, तो याद रखना 94 में बनाई गई थी। अगर मैं आपसे पूछूं कि हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की स्थापना कब की गई थी, तो इसका मुझे आपने उत्तर चैटिंग बॉक्स में लिख के बताना है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज किन्नौर और लाहौल स्पीति के अलावा हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे निम्न यानी कि सबसे लो सबसे लो शहरी जनसंख्या रिकॉर्ड की गई है? यानी कि ऐसा ऐसी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है किसके अलावा, किन्नौर और लाहौल स्पीति के अलावा, जिसके अंदर बड़े ही कम जो है वो शहरी जनसंख्या आपको देखने को मिलेगी? तो कांगड़ा, कुल्लू, मंडी या फिर शिमला, ये आपको बताना है। देखो अगर हम बात करें 94.29% जो जनसंख्या है उस जिले की वो निवास करती है गांवों में, ठीक है, वो निवास करती है गांव में, और बाकी जो बच गई है कितनी, सिक्स नाइन, ठीक है, five point six nine, sorry seventy one, five point seventy one percent जो जनसंख्या है ये कहां पे निवास करती है? ये निवास करती है शहरों में। तो यहां पर याद रखना वो कौन सा जिला है? वो जिला है आपका कांगड़ा। वो कौन सा जिला है? वो जिला है आपका कांगड़ा, ठीक है। तो कांगड़ा में सबसे ज्यादा ग्रामीण जनसंख्या निवास करती है, ये भी आपको याद रखना है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज लाजो पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो शांता कुमार, मनमोहन सिंह, देवराज शर्मा, राम राहुल। तो यहां पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, शांता कुमार जी द्वारा ये जो है वो लिखी गई थी। आगे बढ़ते हैं। Next one is Nwala Himachal Pradesh की किस घाटी का लोक नृत्य है? सिंपल सा क्वेश्चन है। नुआड़ा आपको चंबा में देखने को मिल जाएगा ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और नुआड़ा शिवजी भगवान के लिए समर्पित है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज जाखू मंदिर किसको समर्पित है? तो जाखू मंदिर आपको मिल जाएगा कहां पे, सॉरी किस किस भगवान के लिए समर्पित है ये? तो हनुमान हनुमान भगवान जी के लिए समर्पित है। आपने मुझे बताना है कि जाखू मंदिर है कहां पे, आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम बताना है, किस डिस्ट्रिक्ट में जाखू मंदिर आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज रावी नदी किन दो ग्लेशियर पोषित धाराओं से बनी है? रावी नदी जो है ये किन दो ग्लेशियर की धाराओं से बनी है? ठीक है, आपको पता है कि ये एक तो है भादल, एक तो है भादल और दूसरी है तांतगिरी, ठीक है, दूसरी है तांतगिरी। तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर डी। और ये दोनों की दोनों आपको कहां पर देखने को मिल जाएगी? दोनों की दोनों आपको हमारे कांगड़ा में देखने को मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं तो D is the correct answer. Next one is Lio Parzil. देखो ये वही है, ये वही है। अगर शीला आपके ऑप्शन में नहीं है, हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी की अगर हम बात करें तो अगर ऑप्शंस में शीला आपको देखने को नहीं मिलेगी तब आपको याद रखना कि लियो पार्जिल होगा। इसीलिए इसकी जो ऊंचाई है वो भी आपको पता होनी चाहिए कितनी है भाई, 5690 है, 5690 मीटर है, फीट है, 6770 फीट है, 6770 मीटर है। देखो यहां पर अगर हम बात करें तो हम प्रोबेबली हम मीटर में ही इनकी ऊंचाई को मापते हैं। क्लियर है? जैसे कि हम बोलें 7025, तो ये शीला की ऊंचाई है, कहीं कहीं पर आपको 7026 भी देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये शीला की ऊंचाई है, लेकिन लियो पार्जिल की ऊंचाई कितनी है? तो 6770 मीटर है, ठीक है। ये भी मीटर में ही हम माप रहे हैं इसको। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज किन्नौर में ऐतिहासिक गांव कामरू कहां पर आपको देखने को मिल जाएगा? क्लियर है? तो रोपा घाटी में है, हांगरंग घाटी में है, तिडोंग में है या फिर सांगला घाटी में है, ये आपको बताना है। सबसे सुंदर घाटी सांगला घाटी, सभी को पता है, ठीक है। तो यहां पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सांगला घाटी में आपको कामरू नामक एक गांव जो है वो देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज सुप्रसिद्ध नीरथ मंदिर हिमाचल प्रदेश की किस नदी पर?
किस नदी के किनारे पर स्थित है आपको बताना है, नीरथ। ठीक है, पहली बात तो ये है कि नीरथ मंदिर है कहाँ पे, ये मुझे आपने बताना है, और ये किस रिवर के किनारे पे है, रावी, सतलुज, यमुना, व्यास। तो ये आपको सतलुज के किनारे पर देखने को मिल जाएगा नीरथ। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज चंबा का शासक कौन था जब कश्मीर के अनंत देव ने क्षेत्र पर आक्रमण किया था? देखो <clears throat> अगर हम अपने हिमाचल प्रदेश की हिस्ट्री की बात करें तो हिमाचल प्रदेश की हिस्ट्री में ना आपको आ, अपना पड़ोसी जो राज्य है जे एंड के, ठीक है, इसके साथ भी आपको थोड़ा सा ऐसे देखने को मिलेगा कि यहाँ पर भी ये जो जे एंड के है ना, ये भी हमारे कुछ जगहों को घेर लेता था। जैसे कि अगर मैं बात करूं चंबा, तो चंबा पर भी इन्होंने अधिकार किया हुआ है, कुल्लू पर भी इन्होंने अधिकार किया हुआ है। किसने? मैं बात कर रहा हूं जे एंड के की, ठीक है। तो इसीलिए कश्मीर का नाम यहां पर आ जाता है कई बार हमारे हिमाचल प्रदेश की हिस्ट्री में, ठीक है। तो उस समय चंबा का शासक कौन था? तो चंबा पर भी काफी टाइम तक जो है वो शासन किया हुआ है कश्मीर ने। तो ध्यान रखना सालवाहन वर्मन। कौन था? सालवाहन वर्मन था। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज कांगड़ा के किस शासक ने गुम्मा नामक खान पर अधिकार करने के लिए मंडी पर आक्रमण किया था? देखो इस खान के लिए ना, इस गुम्मा नामक खान के लिए भी काफी ज्यादा युद्ध हुए हैं, क्योंकि ये एक इनकम सोर्स था। क्या था ये? एक इनकम सोर्स था। तो इसलिए इस इनकम सोर्स को हर कोई अपने पास रखना चाहता था। तो आपने बताना है कि कांगड़ा के किस शासक ने गुम्मा नामक खान पर अधिकार करने के लिए मंडी पर आक्रमण किया था? संसार चंद था, घमंड था, प्रहलाद था या फिर विजय चंद था? तो ऑप्शन नंबर यहां, यहां पे ए हो जाएगा, संसार चंद ने आक्रमण किया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज बिलासपुर के किस शासक ने औरंगजेब की सहायता करी थी? तो दीनचंद था, वीरचंद था, दीपचंद था, धीरचंद था। तो सभी को पता होगा कि दीपचंद ने जो है वो सहायता करी थी औरंगजेब की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज कौन सी धामी प्रजामंडल की मांग नहीं थी? बड़ा अच्छा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सबसे पहले अगर हम बात करें कि इस धामी प्रजामंडल की स्थापना कब की गई थी, तो याद रखना 1937 में इस धामी प्रजामंडल की स्थापना करी गई थी। धामी गोलीकांड कब हुआ था ये सभी को पता होगा, 1939 में धामी गोलीकांड हुआ था। ठीक है, अब बात यह है कि ये जो धामी प्रजामंडल बनाया गया था इसकी मांग क्या थी? इसकी मांग ये थी कि हम बेगार का उन्मूलन करेंगे, क्योंकि जो बेगार प्रथा होती थी वो उसमें होता क्या था, उसमें ये होता था कि जो नीच वर्ग के लोग होते थे, है ना, नीच वर्ग का मतलब है कि जो कमजोर लोग हुआ करते थे, जिस पे हर कोई अपना अधिकार करना चाहता था, तो उनसे जबरन काम करवाना और उनसे काम करवा भी लेना और उनको पैसे भी नहीं देने, यानी कि फ्री में किसी से काम करवाना।
उसको बोलते हैं बेगार प्रथा। ठीक है, वैसे तो ब्रिटिशर्स के कार्यकाल में तो ये बेगार प्रथा बड़ी कॉमन थी। ठीक है, जैसे कि नील की खेती कोई भी नहीं करना चाहता था, कोई भी अपनी जमीन को बंजर नहीं बनाना चाहता था, लेकिन फिर भी ब्रिटिशर्स अपने लालच के लिए लोगों से उन्हीं की जमीन पर वो काम करवाते थे। तो इस चीज को कहा जाता है बेगार प्रथा। तो इसके उन्मूलन के लिए कि ये बेगार जो प्रथा है ये खत्म होनी चाहिए, ये भी इसका एक टारगेट था, टारगेट पॉइंट था। स्वतंत्रता ये तो था ही था। इसके बाद भू राजस्व में कमी, यानी कि जो टैक्स हुआ करता था उसमें भी क्या होनी चाहिए, कमी होनी चाहिए, क्योंकि ब्रिटिशर्स अपना जितना उनको मन करे उतना वो टैक्स लगा लेते थे। ठीक है, चलिए, तो ये तीनों जो है ये इनकी मांगे हुआ करती थी, इसलिए ये ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी कि ये तीनों इनकी मांगे हैं। ठीक है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर यहां पे डी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, तो ये थे हमारे आज के 50 क्वेश्चंस। तो मुझे आशा है कि आपने इस सीरीज की पहली क्लास को यानी कि Day1 वाली क्लास को खूब एंजॉय किया होगा। तो इसी प्रकार से हमारी जो सीरीज है ये चलती रहेगी। बाकी जो हमारा मिशन प्रहार है वो भी चलता रहेगा, ये जस्ट हमने एड ऑन की है। ठीक है, तो मुझे आशा है कि आपने Gradeup Study चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिया होगा, वीडियो को तो आपने लाइक कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो प्लीज करके जाइएगा, क्योंकि इसी प्रकार से जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस है बेसिकली प्रीवियस ईयर के हैं तो मोस्ट इंपोर्टेंट है ही है, तो ये हम आप सभी के सामने लेके आते रहेंगे और कुछ ना कुछ हम जरूर सीखते रहेंगे। तो मिलते फिर हम नेक्स्ट किसी और क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।